नमस्कार दर्शकों, आप सभी का एक बार फिर से Cityweb पर स्वागत और मैं हूं आपके साथ प्रीति चंद्रा सहारनपुर से जुड़ी हर बड़ी खबर के साथ। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर से। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने सहारनपुर में दो सौ बानवे करोड़ की परियोजनाओं का किया शिलान्यास। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने आज सहारनपुर के मानक मऊ स्थित कार्यक्रम स्थल पर पहुंचकर दो सौ बानवे करोड़ की परियोजनाओं का शिलान्यास व लोकार्पण किया, जिसके बाद उन्होंने जनसभा को भी संबोधित किया। हजारों की संख्या में भाजपा के समर्थक उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य को सुनने पहुंचे और जोर-जोर से नारे भी लगाए, अब की बार फिर से मोदी सरकार। लापरवाही की हद, बसों में मास्क न सैनिटाइजर। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का अलर्ट होने के बाद भी लापरवाही की हद है। रोडवेज बसों में कोरोना की गाइडलाइन के प्रति लापरवाही बरती जा रही है। बसों में यात्रियों तो दूर, चालक परिचालक भी मास्क तक नहीं लगा रहे। सीटों पर यात्रियों के बीच उचित शारीरिक दूरी का पालन नहीं हो रहा। ओमिक्रॉन से निपटने के लिए रोज कराई जा रही है दुगनी जांचें। विदेशों में मिल रहे कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर शासन से जारी निर्देशों के बाद स्वास्थ्य विभाग ने किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए कमर कस ली है। शहर में आईएमए भवन, अस्पताल परिसर और रेड क्रॉस सोसाइटी में कोरोना की जांच की जा रही है। इनके अलावा रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड पर भी जांच हो रही है। साथ ही नगर में जगह-जगह जांच कराने के लिए टीमें लगाई गई हैं। ब्लॉक स्तर भी दो-दो टीमें लगाकर जांच कराई जा रही है। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ने के कारण रोजाना 5000 लोगों की जांच हो रही है। सहारनपुर से पकड़ी गई एक करोड़ की स्मैक। सरसावा पुलिस व क्राइम ब्रांच की संयुक्त टीम को मिली बड़ी सफलता। महिला सहित तीन शातिर नशा तस्कर हुए गिरफ्तार। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा जनपद में नशा तस्करों के विरुद्ध चलाए जा रहे धरपकड़ अभियान के अंतर्गत आज थाना सरसावा पुलिस व क्राइम ब्रांच की संयुक्त टीम ने महिला सहित तीन नशा तस्करों को एक करोड़ रुपए के स्मैक सहित गिरफ्तार कर जेल भेजा है। पुलिस ने चार बदमाशों को दबोचा, उनके कब्जे से चोरी का माल व नकदी भी बरामद। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के आदेशानुसार व पुलिस क्षेत्राधिकारी गंगो रिजवान अहमद के निर्देशन में कोतवाल ब्रजेश कुमार शर्मा द्वारा गठित टीम ने बरसी रजबाह मार्ग पर चेकिंग के दौरान बदमाश आसिफ पुत्र अफजाल निवासी गुलाम ओलिया गंगो, अभियुक्त मोनिस पुत्र अकबर निवासी महाड़ी पेट्रोल पंप गंगो, नौशाद पुत्र महबूब मोहल्ला कुरेशियान गंगो, सारिक पुत्र शौकीन मोहल्ला गुलाम ओलिया गंगो को कब्जे से पंखा, लोहे की सॉफ्ट, नाल ड्राइवरी, पुलिया लोहे के सामान के साथ एक देसी तमंचा 315 बोर व दो जिंदा कारतूस 15 बोर। वहीं आपको बता दें कि एक मोटरसाइकिल व तीन हजार रुपए की नकदी सहित गिरफ्तार कर जेल भेजा।
सात दिन होम क्वारंटाइन रहेंगे विदेशों से आने वाले यात्री। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संजीव मांगलिक ने निगरानी समितियों के साथ ही जनपदवासियों से अपील की है कि उनके आस पड़ोस में बाहरी राज्यों से आने वालों की सूचना तुरंत निगरानी समिति को दें। साथ ही घर से बाहर निकलते समय मास्क को नाक मुंह पर अच्छे से लगाकर निकलें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें व बेवजह भीड़ वाली जगहों पर जाने से बचने की भी अपील की गई। अवैध खनन से भरा हुआ ट्रक हुआ बरामद। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक आकाश तोमर के निर्देशानुसार पर्यवेक्षण में वांछित अभियुक्तगणों की गिरफ्तारी हेतु चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत आज थाना नकुड़ पुलिस द्वारा अभियुक्त तैयब पुत्र नसीम को अवैध खनन से भरा हुआ ट्रक सहित गिरफ्तार कर जेल भेजा गया। लेबर कॉलोनी स्थित बीडीएम पब्लिक स्कूल में उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त विद्यालय शिक्षक संघ की महत्वपूर्ण बैठक स्कूलों की समस्याओं को लेकर की गई। बैठक को संबोधित करते हुए डॉक्टर अशोक मलिक ने कहा कि सरकार राज निजी स्कूलों के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। निजी स्कूलों का सरकार पर करीब एक हजार करोड़ रुपए बकाया है। आर टीई के अंतर्गत दुर्लभ वर्ग के गरीब बच्चों को जिनकी संख्या करीब 25 लाख है, उनकी फीस प्रतिपूर्ति 2016 से लेकर 2021 तक की फीस प्रतिपूर्ति सरकार पर बकाया है, जिसका ब्याज सहित भुगतान होना चाहिए। अंत में उप मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन रामपुर मनिहारन के माननीय जसवंत सिंह सैनी के आवास पर केशव प्रसाद मौर्य को 10 सूत्रीय ज्ञापन सौंपा गया। ननोता देवबंद मार्ग का नाम होगा अब विजय कश्यप मार्ग। बुधवार को आज ननोता स्थित स्वर्गीय पूर्व राजस्व व बाढ़ नियंत्रण मंत्री रहे विजय कश्यप के आवास पर यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य कश्यप परिवार को अपनी संवेदना व्यक्त करने पहुंचे थे। उन्होंने पत्रकारों से वार्ता के दौरान कहा कि भविष्य में ननोता देवबंद मार्ग का नाम विजय कश्यप के नाम से ही जाना जाएगा। इसके लिए उन्होंने विचार कर अधिकारियों के पास प्रपोजल भी भेज दिया है। उन्होंने परिवार को सांत्वना देते हुए कहा कि पार्टी तहे दिल से विजय कश्यप परिवार के साथ है। इस दौरान गंगोह विधायक किरत सिंह, देवबंद विधायक कुंवर ब्रजेश सिंह, विधायक देवेंद्र नीम, सहारनपुर मेयर संजीव वालिया उपस्थित रहे। सहारनपुर से जुड़ी हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल Cityweb को। आज का बुलेटिन आपको कैसा लगा अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।